नमस्का दोस्तों साल की रिशा चनल में आपका स्वागत है दोस्तों बीर का पतला होना यह एक गंभीर समस्य आपको हो सकती है दरसल दोस्तों अगर आपका बीर गाढ़ा और सफेध होता है तो ऐसे में दोस्तों आपका बीर काफी स्वास्त बीर होता है यानि जो बीर गाढ बढ़ा और सफ़ेद होता है वह काफी सवस्त ही होता है वहीं अगर आपका वीर पतला और पानी के जैसे हैं तो ऐसे में जिसमेंद नहीं आपको हम कुछ ऐसे घरे नुपाय के बारे में बताएंगे जिसकी सहायता से आप अपने वीर को गाढ़ा कर सकते हैं तो आइए दोस् को इसकी बिल्कुल ना करें ऐसा करने से आप वीडियो में दी गई जानकारी को अच्छी तरह से समझ में समझ नहीं पाएंगे तो ऐसे मैं आप कमेंट करेंगे कि मैं गलत बता रहा हूं कि मैं टो आये दोस्तों जानते हैं दोसों बिल्यों को गाढ़ा करने के लिए सबसे मोच्ट इंप्रोटेंट बात करें तो दुश्व्ट एक्ससाइज जी हां को 29 प्रती दिन करने चाहिए एक्ससाइज करने से हमारे सरी चाहिश को भूकटी है और जो बैड कोलेश्ट्राल ह होता है और इसके साथ भूख तो बढ़ती है इसके वाज़ से आपको भूख लगती है और आप अच्छे-अच्छे भोधन का शेवन करते हैं जिसके वज़ साफ की शरी हम अच्छी मातर में प्रोटीन मिलती है इसके बादिन से आपका वीरे में सुक्रवानों की जो कमी होती है इसमें बढ़ोतरी होने लगते हैं इसके साथ दोस्तों बात करें वीरे गाढ़ा करने की तो दोस्तों बीटामिन अस्वगंधा कर्शेवन जरूर करना चाहिए जी हाँ दोस्तों बीटामिन बढ़ाने में काफी मदद करता है अगर आप आस्वगंधा करते हैं तो इससे आपका यूणिटी सिस्टम भी मजबूत होता है और इसके साथ दोस्तों आपको सरी में वीरे काफी जादे मात्र में बनने लगता है और शुक्राणों की संख्या में बढ़ोतरी होती है जिसके वाज़े साथ आपका वीरे गाड़ा होगा और इसके साथ दोस्तों अगर आपका वीरे पतला है तो ऐसे में आपको दही दूद केला खाना चाहिए इससे आपका वीरे काफी तेजी से बढ़ेग होगा तो दोस्तों आसा करता हूं आप अगर दूस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक जरू करें क्योंकि दूस्तों हम जानुर्थक स्काम्पांब्ली है देते हैं